नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में। नालंदा उच्चारण प्राचीन मगध आधुनिक बिहार पूर्वी भारत में एक प्रसिद्ध महाविहार बौद्ध मठ विश्वविद्यालय था। इतिहासकारों द्वारा इसे दुनिया का पहला आवासीय विश्वविद्यालय और प्राचीन दुनिया में शिक्षा के सबसे महान केंद्रों में से एक माना जाता है। ये Rajagriha अब Rajgir शहर के पास और Pataliputra अब Patna से लगभग 90 किलोमीटर 56 मील दक्षिण पूर्व में स्थित था। 427 से ग्यारह सौ सत्तानवे ई. पू. तक संचालन करते हुए, नालंदा ने पांचवीं और छठी शताब्दी ई. पू. के दौरान कला और शिक्षाविदों के संरक्षण को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसे तब से विद्वानों द्वारा भारत के स्वर्ण युग के रूप में वर्णित किया गया है। बारहवीं शताब्दी की शुरुआत में इस्लामिक आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी द्वारा इसकी अधिकांश सुविधाओं को नष्ट और जलाए जाने से पहले, इसमें 9 मिलियन से अधिक ग्रंथ थे। लगभग 750 वर्षों में इसके संकाय में महायान बौद्ध धर्म के कुछ सबसे प्रतिष्ठित विद्वान शामिल थे। नालंदा महाविहार ने छह प्रमुख बौद्ध स्कूलों और योगाचार और सर्वास्तिवाद जैसे दर्शन के साथ साथ वेद, व्याकरण, चिकित्सा, तर्क और गणित जैसे विषयों को पढ़ाया। ये विश्वविद्यालय तीर्थयात्री जुआनज़ेंग द्वारा ले जाए गए छह सौ सत्तावन संस्कृत ग्रंथों और सातवीं शताब्दी में यिजिंग द्वारा चीन ले जाए गए 400 संस्कृत ग्रंथों का भी एक प्रमुख स्रोत था, जिसने पूर्वी एशियाई बौद्ध धर्म को प्रभावित किया था। नालंदा में रचित कई ग्रंथों ने महायान और वज्रयान बौद्ध धर्म के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसमें महावैरोचन तंत्र और शांतिदेव के बोधिसत्व कार्यावतार शामिल हैं। मोहम्मद बख्तियार खिलजी के सैनिकों ने इसे लूट लिया और नष्ट कर दिया। इसके बाद इसे आंशिक रूप से बहाल किया गया और लगभग 1400 ईस्वी तक अस्तित्व में रहा। आज यह यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। 2010 में भारत सरकार ने प्रसिद्ध विश्वविद्यालय को पुनर्जीवित करने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया और Rajgir में एक समकालीन संस्थान नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। इसे भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय महत्व के संस्थान के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। इतिहास। पहली सहस्राब्दी ईसा पूर्व में नालंदा का इतिहास निकटवर्ती शहर Rajagriha, आधुनिक Rajgir, मगध की राजधानी और प्राचीन भारत के व्यापार मार्गों से जुड़ा हुआ है। विश्वविद्यालय की प्रतिष्ठा को देखते हुए उत्तर पूर्व भारत के शासकों ने नालंदा की मदद के लिए गांवों को वसीयत किया। सुमात्रा के राजा ने मठों की बंदोबस्ती के लिए गांवों का योगदान दिया। चीन के विद्वानों के समर्थन के लिए एक विशेष कोष भी स्थापित किया गया था। प्रारंभिक बौद्ध ग्रंथों में कहा गया है कि बुद्ध ने अपने पूर्व प्रवास के दौरान Rajagriha के निकट नालंदा नामक शहर का दौरा किया था। उन्होंने पास के पावरिका नामक आम के बगीचे में व्याख्यान दिया और उनके दो प्रमुख शिष्यों में से एक शारिपुत्र का जन्म इसी क्षेत्र में हुआ था और बाद में उन्होंने वहीं निर्वाण प्राप्त किया। ये बौद्ध ग्रंथ बुद्ध की मृत्यु के सदियों बाद लिखे गए थे, न तो नाम में और न ही संबंधित स्थान में एक समान हैं।
उदाहरण के लिए, महासुदासन जातक जैसे ग्रंथों में कहा गया है कि नलका या नलकाग्राम Rajagriha से लगभग एक योजन दस मील दूर है, जबकि महावस्तु जैसे ग्रंथ इस स्थान को nalanda ग्रामक कहते हैं और इसे आधा योजन दूर रखते हैं। बौद्ध ग्रंथ निकायसंग्रह में कहा गया है कि सम्राट अशोक ने nalanda में एक विहार मठ की स्थापना की थी। हालांकि अब तक की पुरातात्विक खुदाई में अशोक काल या उनकी मृत्यु के 600 साल बाद का कोई स्मारक नहीं मिला है। जैन ग्रंथ सूत्रकृतांत के अध्याय दो दशमलव सात में कहा गया है कि nalanda राजधानी Rajagriha का एक उपनगर है, जहां कई इमारतें हैं और यहीं पर छठी पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व में महावीर ने चौदह वर्ष बिताए थे। ये शब्द भारतीय धर्मों में भिक्षुओं के लिए मानसून के दौरान एक पारंपरिक वापसी को संदर्भित करता है। जैन धर्म के एक अन्य प्रतिष्ठित ग्रंथ कल्पसूत्र में इसकी पुष्टि की गई है। हालांकि, nalanda के उल्लेख के अलावा जैन ग्रंथ अधिक विवरण प्रदान नहीं करते हैं और न ही उन्हें महावीर की मृत्यु के बाद लगभग एक सहस्राब्दी तक लिखा गया था। बौद्ध ग्रंथों की तरह इसने विश्वसनीयता के बारे में सवाल उठाए हैं और क्या वर्तमान nalanda जैन ग्रंथों के समान है। शार्फ के अनुसार यद्यपि बौद्ध और जैन ग्रंथ स्थान की पहचान में समस्याएं उत्पन्न करते हैं, लेकिन ये लगभग निश्चित है कि आधुनिक nalanda उस स्थान के निकट है या जिस स्थान का ये ग्रंथ उल्लेख कर रहे हैं। nalanda के पास के स्थलों जैसे कि लगभग तीन किलोमीटर दूर जुआफरदीह स्थल पर पुरातात्विक खुदाई से काले बर्तन और अन्य वस्तुएं मिली हैं। लगभग बारह सौ ईसा पूर्व का कार्बन दिनांकित किया गया है। इससे पता चलता है कि मगध में nalanda के आसपास के क्षेत्र में महावीर और बुद्ध के जन्म से सदियों पहले मानव बस्ती थी। फैक्सियन यात्रा तीन सौ निन्यानवे चार सौ बारह ई। जब एक चीनी बौद्ध तीर्थयात्री फैक्सियन ने nalanda शहर का दौरा किया तो संभवतः वहां अभी तक कोई विश्वविद्यालय नहीं था। फैक्सियन बौद्ध ग्रंथों को प्राप्त करने के लिए भारत आए थे और पांचवीं शताब्दी की शुरुआत में उन्होंने nalanda क्षेत्र सहित प्रमुख बौद्ध तीर्थ स्थलों का दौरा करते हुए भारत में दस साल बिताए थे। उन्होंने एक यात्रा वृतांत भी लिखा, जिसने सदियों से अन्य चीनी और कोरियाई बौद्धों को भारत आने के लिए प्रेरित किया। इसमें उन्होंने भारत भर में कई बौद्ध मठों और स्मारकों का उल्लेख किया है। हालांकि, उन्होंने nalanda में किसी मठ या विश्वविद्यालय का कोई उल्लेख नहीं किया है, भले ही वह संस्कृत ग्रंथों की तलाश में थे और उनमें से बड़ी संख्या में भारत के अन्य हिस्सों से चीन वापस ले गए थे। nalanda में चार सौ ईस्वी पूर्व के स्मारकों की किसी भी पुरातात्विक खोज की कमी के साथ संयुक्त रूप से फैक्सियन के संस्मरण में चुप्पी से पता चलता है कि nalanda मठ विश्वविद्यालय चार सौ ईस्वी के आसपास अस्तित्व में नहीं था। nalanda का तिथियोग्य इतिहास पांचवीं शताब्दी से प्रारंभ होता है। इस स्थल पर मिली एक मुहर से इसके संस्थापक के रूप में शक्रादित्य सकरादित्य नाम के एक राजा की पहचान होती है और एक संघाराम मठ की नींव रखी जाती है। उसे साइट पर। इसकी पुष्टि चीनी तीर्थयात्री हवेनसांग के यात्रा वृतांत से होती है। औपचारिक वैदिक शिक्षा की परंपरा ने nalanda तक्षशिला और विक्रमशिला जैसे बड़े शिक्षण केंद्रों के निर्माण को प्रेरित करने में मदद की। भारतीय परंपरा एवं ग्रंथों में राजाओं को अनेक विशेषणों एवं नामों से पुकारा जाता था। एंड्रिया पिंकनी और हर्टमट शार्फ जैसे विद्वानों का निष्कर्ष है कि शक्रादित्य कुमारगुप्त प्रथम के समान हैं। वह गुप्तों के हिंदू राजवंश के राजाओं में से एक थे।
nalanda में खोजे गए मुद्राशास्त्रीय साक्ष्यों से यह पुष्टि होती है कि कुमारगुप्त प्रथम nalanda मठ विश्वविद्यालय का संस्थापक संरक्षक था। उनके उत्तराधिकारी बुधगुप्त, तथागत गुप्त, बालादित्य और वज्र ने बाद में अतिरिक्त मठों और मंदिरों का निर्माण करके संस्था का विस्तार और विस्तार किया। इस प्रकार गुप्तों के शासनकाल में पांचवीं और छठी शताब्दी तक nalanda का विकास हुआ। nalanda में गुप्त युग के इन योगदानों की पुष्टि nalanda में खोजे गए कई बौद्ध और हिंदू मुहरों की कलाकृतियों और शिलालेखों से होती है जो गुप्त शैली और गुप्त युग की लिपियों में हैं। इस काल में गुप्त राजा ही nalanda के एकमात्र संरक्षक नहीं थे। वे समर्थकों के एक व्यापक और धार्मिक रूप से विविध समुदाय को दर्शाते हैं। यह उल्लेखनीय है कि शार्फे ने कहा कि कई दानकर्ता बौद्ध नहीं थे, उनकी मुहरों पर प्रतीक लक्ष्मी, गणेश, शिवलिंग और दुर्गा दर्शाते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय भारत के बिहार राज्य में nalanda जिले के Rajgir में स्थित एक सार्वजनिक केंद्रीय विश्वविद्यालय है। इसे राष्ट्रीय महत्व के संस्थान इनी और उत्कृष्टता के संस्थान के रूप में नामित किया गया है। अठारह सदस्य देशों द्वारा समर्थित अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना 2010 में भारतीय संसद के एक अधिनियम द्वारा की गई थी। विश्वविद्यालय की स्थापना के निर्णय को दूसरे और चौथे पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में समर्थन दिया गया था।